नमस्कार, मैं हूं प्रवीण गौतम। देश के असल मुद्दों की बजाय जिस तरह की राजनीति और पत्रकारिता बेवजह के बयानों को लेकर होती है, आज उसे लेकर प्रियंका गांधी ने आज तक की वरिष्ठ पत्रकार Mausami Singh के साथ तमाम न्यूज चैनलों को आईना दिखा दिया। Mausami Singh priyanka gandhi से सवाल करती हैं कि Kangana Ranaut का एक ऐसा बयान आया है जिसमें वो कहती है कि सोनिया गांधी के बच्चों पर मुझे दया आती है। इस तरह के सवाल को सुनकर प्रियंका गांधी को गुस्सा आ जाता है और Mausami Singh की ऐसी पत्रकारिता पर सवाल खड़े करते हुए प्रियंका गांधी क्या जवाब देती हैं जिसे हर मीडिया चैनल को सुनना चाहिए। प्रियंका गांधी कहती हैं कि हम बहुत शुक्रगुजार हैं कि उनको हम पर दया आ रही है, लेकिन मौसमी आप चाहती हैं मैं अब Kangana Ranaut की भी बकवास का जवाब दूं क्या? क्या चाहती हैं आप? आप मेरे से ये क्यों नहीं पूछती मौसमी कि कांग्रेस पार्टी बेरोजगारी के लिए क्या कर रही है? आप ये क्यों नहीं पूछती मेरे से कि कांग्रेस पार्टी की क्या स्कीम है महिलाओं के लिए? आप ये क्यों नहीं पूछ रही हैं कि महंगाई इतनी हो गई है तो कांग्रेस पार्टी क्या करेगी महंगाई घटाने के लिए? आप ये क्यों नहीं पूछ रही हैं कि कांग्रेस पार्टी विकास कैसे कराएगी? ये सब आप नहीं पूछ रही हैं, इसके बजाय आप पूछ रही हैं कि Kangana Ranaut क्या कह रही हैं। सोनिया जी को गाली उन्होंने तब से दी है जब से मेरे पिताजी जिंदा थे। मेरे पिताजी शहीद भी हुए तो एक शहीद की विधवा को भी उन्होंने अपशब्द बोले, उसके बाद भी दी गालियां। ये सब चुनाव के मुद्दे नहीं हैं, ये तो इनका काम है, इनको ध्यान भटकाने दीजिए। आपका काम और मेरा काम यह है कि हम देश का ध्यान चुनाव के जो असली मुद्दे हैं उन पर रखें। तो प्रियंका गांधी ये मीडिया को आईना दिखाती हैं कि Kangana Ranaut क्या कहती हैं, फला क्या कहता है, इसकी बजाय मतलब के मुद्दों पर पत्रकारों को सवाल करना चाहिए। Kangana Ranaut के बयानों पर मीडिया को आईना दिखाने के अलावा प्रियंका गांधी ने PM modi के सनातन को गाली देने के आरोप और गांधी परिवार को भ्रष्ट बताने के आरोप पर भी जवाब दिया। और क्या कहा प्रियंका गांधी ने, जरा सुनिए PM modi को जवाब। प्रियंका गांधी कहती है कि मैं modi जी से पूछना चाहती हूं कि किसने कांग्रेस में सनातन को गाली दी है। हमारे परिवार और पार्टी के बारे में इनका हमेशा से ही आक्रमण होता है और ये झूठा है। हमारी देशभक्ति पर आक्रमण किया, हमारे परिवार में लोग शहीद हुए हैं। जब आप अपने शहीद का शव घर लाते हैं तो तब आपको पता चलता है कि देशभक्ति क्या है। उस देशभक्ति पर आप सवाल उठाते हैं, हमको कहते हैं कि हम भ्रष्ट हैं, हम धार्मिक नहीं हैं। मैं कहना चाहती हूं कि चाहे हमारे बारे में कुछ भी कहें, हम सेवा करते रहेंगे, चाहे हमें संसद से निकाल दे, हमारे घर लें, हम पर आरोप लगा दे, हम पर केस कर दे, हमें भ्रष्ट कर दे, लेकिन हम सेवा करते रहेंगे। तो प्रियंका गांधी ने PM modi से सवाल पूछा है कि नाम लेकर PM modi को बताना चाहिए कि हमारी पार्टी में सनातन को किसने गाली दी है। प्रियंका गांधी कहती है कि ध्यान भटकाने वाली बात है, बेवजह के मुद्दे हैं जिस पर बीजेपी राजनीति करती है और मीडिया उसको आगे बढ़ाने का काम करती है। बेवजह के बयानों को लेकर प्रियंका गांधी ने आज जिस तरह मीडिया को आईना दिखाया है, आप उसे लेकर क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।